हेलो डियर व्यूअर्स तो हमारी आज की वीडियो है Bighorn Sheep के बारे में। Bighorn Sheep बुनियादी तौर पे जंगली भेड़ की एक नस्ल है। भेड़ों की दो नस्लें होती हैं, पालतू और जंगली। बिग हॉर्न जंगली भेड़ है। ये नॉर्थ अमेरिका से नेटिव है मतलब ये वहीं की मुकामी नस्ल है। इसकी इर्तिका वहीं हुआ है। ये वहाँ, ये नॉर्थ अमेरिका के अलावा कहीं नहीं पाई जाती। इसकी दो इकसाम हैं, पहाड़ी और सहराई, mountain bighorn, desert bighorn. ये इसका इलाका कनाडा से लेकर नॉर्थ मैक्सिको तक है और इस इलाके में पहाड़ भी हैं, बर्फ़ानी पहाड़ भी और सहरा भी। माउंटेन बिग हॉर्न यहाँ पर बर्फ़ानी पहाड़ों में पाई जाती है और जो डेजर्ट बिग हॉर्न, सहराई बिग हॉर्न है, वो सहराओं में, जैसे कि मेक्सिको के, चिली के, अटाकामा वगैरह के सहराओं में, और जो माउंटेन बिग हॉर्न है वो Sierra Nevada, Rocky Mountain, Colorado mountains वगैरह में पाई जाती है। माउंटेन बिग हॉर्न साइज़ में सहराई बिग हॉर्न से बड़ी होती है। एक बालिग नर का वज़न 143 किलो से ज़्यादा होता है और मादा का वज़न 60 से लेकर 70 किलो तक, जबकि एक सहराई बालिग नर का वज़न 80 से 90 किलो तक और मादा का 45 से 50 किलो तक। ये किंगडम एनिमालिया से ताल्लुक़ रखती है और इसका फिलम कोर्डाटा है। क्लास ममालिया, ऑर्डर आर्टियो। तो वाक़या कुछ यूँ है कि यूरोपियंस के नॉर्थ अमेरिका में आने से पहले Bighorn Sheep की तादाद बहुत थी, लाखों में थी, लेकिन जब यूरोपियंस यहाँ आए तो उन्होंने इनका शिकार शुरू किया। शिकार रेड इंडियंस भी करते थे, लेकिन वो इतना नहीं करते थे। शुरू शुरू के यूरोपियंस ने तो सिर्फ इनका गोश्त खाने के लिए या वैसे जब कभी ज़रूरत पड़ी तब शिकार करते थे, इसलिए इनकी तादाद पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन बाद में आने वालों ने इनका शिकार एक खेल के तौर पे शुरू किया, क्योंकि ये बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में रहते थे, जहाँ तक पहुँचना एक चैलेंज होता था। तो शिकारी उस चैलेंज को एक्सेप्ट करने के लिए और मतलब कि अपनी बहादुरी साबित करने के लिए इनका शिकार करते थे। और इनके बड़े बड़े सींग, जो नर के सींग होते हैं, वो दीवार पर उनका सर लगाया जाता था शिकार के बाद। तो ये डेकोरेशन के तौर पे, तो इनकी तादाद बहुत घट गई, मतलब कि चंद हज़ार रह गए। फिर अमेरिका का national congress and fisheries club है, उन्होंने इंतहाई सख्त जद्दोजहद के बाद इनके शिकार पर पाबंदी लगवाई। फिर अब इनकी तादाद बढ़ रही है और ये तकरीबन ख़तरे से बाहर है। ये बिग हॉर्न मेनली घास खाते हैं, इनकी डाइट सिर्फ घास और प्लांट मैटर मैटर होती है। ऊंचे, ये बहुत ऊंचे पहाड़ों पे, कम से कम चार पाँच हज़ार फीट ऊंचे पहाड़ों पे रहते हैं, उससे नीचे लोअर एलिवेशंस में नहीं होते। तो डाइट इनकी मेनली तौर पे ग्रास होती है।